कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC e pathshala classes को और करें अपने CGPSC and Vyapam का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC e-pathshala में। CGPSC e-pathshala में आज का टॉपिक है छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं अध्याय चार मूल्य एवं सार्वजनिक वितरण प्रणाली। देखिए, Economic Survey का चैप्टर फोर मूल्य एवं सार्वजनिक वितरण प्रणाली सीजी व्यापम का सबसे फेवरेट चैप्टर है। स्पेशली सीजी व्यापम का जो फूड इंस्पेक्टर का एग्जाम होता है ना, उसमें इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपका मूल्य एवं सार्वजनिक वितरण प्रणाली, ठीक है, क्योंकि फूड इंस्पेक्टर के सिलेबस में अलग से एक खाद्य वाला चैप्टर इंक्लूड रहता है, जिसमें इसी चैप्टर से पूरा का पूरा क्वेश्चन उठाकर पूछता है। जो लास्ट ईयर फूड इंस्पेक्टर का जो एग्जाम हुआ था उसमें इस चैप्टर फोर से ही पूरे क्वेश्चन उसमें पूछे गए थे, ठीक है। केवल फूड इंस्पेक्टर ही नहीं, सीजी व्यापम के अन्य किसी भी एग्जाम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपका मूल्य एवं सार्वजनिक वितरण प्रणाली, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं, ध्यान समझते हुए चलिएगा। CGPSC e-pathshala का छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 और छत्तीसगढ़ एवं केंद्रीय बजट 2023-24 का बुक मार्केट में अवेलेबल है। इस बुक को आप इन शहरों के बुक डिपो में जाकर के ले सकते हैं। यहां शहरों के नाम, बुक डिपो के नाम, उनके कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं। साथ ही साथ आप हमारे mobile app CG Books Kart में भी जाकर के हमारे CGPSC e-pathshala Economic Survey को ऑनलाइन ऑर्डर कर घरों में फ्री होम डिलीवरी सर्विस के माध्यम से ही मंगा सकते हैं। CG Books Kart mobile app में आपको CGPSC e-pathshala के साथ साथ छत्तीसगढ़ के अन्य कोचिंग इंस्टीट्यूट, अन्य पब्लिकेशन के भी बुक यहां आपको अवेलेबल हो जाएंगे, जिसे आप घर बैठे ऑनलाइन ऑर्डर कर घरों में फ्री होम डिलीवरी सर्विस के माध्यम से मंगा सकते हैं। चलिए टॉपिक पे आते हैं, ध्यान समझते हुए चलिएगा। मूल्य एवं सार्वजनिक वितरण प्रणाली। मूल्य एवं सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत दो टॉपिक आते हैं, एक है मूल्य और दूसरा है सार्वजनिक वितरण प्रणाली। मूल्य के अंतर्गत थोक मूल्य सूचकांक, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक को कवर करना होता है, जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उतना इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए। मेन हम इसमें कवर करने वाले हैं सार्वजनिक वितरण प्रणाली को, ठीक है। जैसे कि आप बोर्ड पे देख रहे हैं, यहां पर बहुत सारे कंटेंट लिखे हुए, बहुत सारा थ्योरी पोर्शन है। मैंने आपको शुरू से बताया हुआ है कि जो भी वीडियो लेक्चर में हम कवर कर रहे हैं, ये सारा का सारा हमारे आर्थिक सर्वेक्षण के बुक से ही ये कंटेंट उठा करके आपको बताया जा रहा है। इतना सारा थ्योरी पढ़ करके टाइम वेस्ट करने से कोई मतलब नहीं है। जिस जगह पे जरूरत होगा वहां मैं आपको थ्योरी पढ़ करके बताऊंगा, लेकिन थ्योरी को पढ़ने के दौरान जिस जगह पे मैं अंडरलाइन करूंगा उस चीज पर मेन फोकस कीजिएगा। वो ऑलरेडी प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चन है, ठीक है, पहले के एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है, उसे मैं आपको अंडरलाइन करके अलग से हाईलाइट करके बताऊंगा, उस पर मेन फोकस करते हुए चलना। साथ ही साथ बोर्ड में साइड में मैं जो भी डाटा मेंशन करूंगा, जो भी ईयर मेंशन करूंगा, उस पर भी मेन ध्यान देना, ठीक है। देखिए, सार्वजनिक वितरण प्रणाली, छत्तीसगढ़ खाद्य एवं पोषण सुरक्षा अधिनियम 2012।
देखिए यह है क्या, प्रदेश के गरीब एवं जरूरतमंदों को भोजन का अधिकार सुनिश्चित करने तथा पात्रता अनुसार राशन सामग्री उपलब्ध कराने हेतु स्वयं का खाद्य सुरक्षा कानून लागू करने वाला छत्तीसगढ़ देश का पहला राज्य है। ठीक है, अपने प्रदेश के नागरिकों का, जो गरीब और जरूरतमंद नागरिकों को भोजन का अधिकार देने वाला, ठीक है, भोजन का अधिकार देने वाला, खाद्य सुरक्षा कानून लागू करने वाला हमारा छत्तीसगढ़ देश का पहला राज्य है। देखिए, राष्ट्रीय स्तर पर, अखिल भारतीय स्तर पर राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 में लागू हुआ। ठीक है, अखिल भारतीय स्तर पर पूरे भारत भर में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 को लागू हुआ, जबकि उसके एक साल पहले 2012 में ही हमारे छत्तीसगढ़ राज्य में छत्तीसगढ़ खाद्य एवं पोषण सुरक्षा अधिनियम लागू कर दिया गया था। देश में राष्ट्रीय स्तर पर, अखिल भारतीय स्तर पर एक साल बाद लागू हुआ 2013 में। हमारे छत्तीसगढ़ में एक साल पहले ही छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा प्रदेश के गरीब और जरूरतमंदों को भोजन का अधिकार देने के लिए खाद्य सुरक्षा कानून लागू कर दिया गया था। तो प्रश्न पूछा जाएगा कि खाद्य सुरक्षा कानून लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो हमारा छत्तीसगढ़ राज्य। और राष्ट्रीय स्तर पर खाद्य सुरक्षा अधिनियम किस तिथि को लागू हुआ? तो 5 जुलाई 2013 को अखिल भारतीय स्तर पर लागू हुआ। फूड इंस्पेक्टर का क्वेश्चन बना था, इस डेट को याद रखना है। 5 जुलाई 2013 को अखिल भारतीय स्तर पर राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम लागू किया गया था, तिथि के साथ याद रखना है। ठीक है, देखिए 2013 के लागू होने के पूर्व खाद्य एवं पोषण सुरक्षा अधिनियम 2012 में राज्य में लागू किया गया। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के द्वारा राज्य के 70% जनसंख्या अर्थात 2 करोड़ लोगों को 5 किलो प्रति सदस्य के मान से खाद्यान्न की पात्रता निर्धारित की गई है। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा के अंतर्गत चावल की उपभोक्ता दर 3 रुपए प्रति किलो है, जबकि खाद्य सुरक्षा कानून में अंत्योदय एवं प्राथमिकता वाले 62.96 बासठ दशमलव नौ छह लाख परिवारों को एक रुपए प्रति किलो की दर से तथा सार्वभौमिक पीडीएस प्रणाली के अंतर्गत सामान्य परिवार यानी कि एपीएल राशन कार्डधारी परिवार जिनकी संख्या 9.22 9.22 लाख परिवार है, उन्हें 10 रुपए प्रति किलो की दर से खाद्यान्न प्रदान किया जा रहा है। देखिए इसमें बोला क्या जा रहा है, इसमें मेन, मेन ध्यान देना, जो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम है, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत चावल की जो उपभोक्ता दर है वो है 3 रुपए प्रति किलो, जबकि छत्तीसगढ़ शासन के छत्तीसगढ़ खाद्य एवं पोषण सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत अंत्योदय तथा प्राथमिकता वाले जो परिवार है जिनकी संख्या 62.96 लाख परिवार है, उन्हें एक रुपए प्रति किलो की दर से आपका चावल प्रदान किया जा रहा है। जबकि सार्वभौमिक पीडीएस प्रणाली आगे हम देखेंगे, एक होता है बीपीएल और एक दूसरा होता है आपका APL, below the poverty line और अबव the poverty line. आगे सार्वभौमिक पीडीएस प्रणाली आपको समझाऊंगा। तो जो सामान्य परिवार है, सामान्य राशन कार्डधारी परिवार है, उन्हें दस रुपए प्रति किलो की दर से हमारे छत्तीसगढ़ शासन के द्वारा आपका चावल मुहैया कराया जा रहा है। ठीक, तो ये आपके दो तीन ईयर और दो तीन डेट को मेन याद रखिएगा कि राष्ट्रीय स्तर पर खाद्य सुरक्षा अधिनियम लागू हुआ 2013 में, छत्तीसगढ़ में एक साल पहले 2012 में लागू हुआ था। अखिल भारतीय स्तर पर 5 जुलाई 2013 को यह अधिनियम लागू हुआ, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम। ठीक, एग्जाम का पूछा गया क्वेश्चन है। अब देखिए नेक्स्ट है आपकी उचित मूल्य की दुकानें। उचित मूल्य की दुकानें, देखिए इसे हम पहले ही कवर कर चुके हैं। छत्तीसगढ़ खाद्य एवं पोषण सुरक्षा अधिनियम वर्ष 2012 में लागू हुआ, देश का पहला राज्य है छत्तीसगढ़। भारत में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम लागू हुआ 2013 में, ठीक है, एक साल बाद। अब देखिए उचित मूल्य की दुकानें, जो यहां पर इतनी बात की जा रही है कि प्रदेश के नागरिकों को, जरूरतमंदों को, गरीबों को चावल वितरण किया जा रहा है, ठीक है, राशन सामग्री वितरण की जा रही है। तो ये जो जरूरतमंद गरीब है उन्हें जो राशन सामग्री जो वितरित की जाती है ये उचित मूल्य की दुकानों के माध्यम से किया जाता है, ठीक है, उचित मूल्य की दुकानों के माध्यम से। नवंबर 2022 तक की स्थिति में हमारे प्रदेश में उचित मूल्य दुकानों की संख्या 13,507 है, ठीक है। नवंबर 2022 तक की स्थिति में हमारे प्रदेश में उचित मूल्य दुकानों की संख्या कितनी है? 13,507, जिसमें ग्रामीण क्षेत्र में सर्वाधिक 11,829, शहरी क्षेत्र में 1678 है, ठीक है। दोनों को ऐड करेंगे तो आपका 13,507 मिल जाएगा। उचित मूल्य की दुकानें क्या होती है? जो आपके जो खाद्यान्न सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत बताया जा रहा है कि जरूरतमंद गरीबों को राशन सामग्री उपलब्ध कराना, तो जो उचित कीमत पर गरीब और जरूरतमंदों को जो राशन सामग्री उपलब्ध कराई जाने की जो दुकान है वो है उचित मूल्य की दुकान, ठीक है। राशन दुकान जो जगह जगह पे गवर्नमेंट जो राशन आपका वितरित करती है, चावल एक रुपए प्रति किलो की दर से, कई जगह पे कैरोसिन वितरण होता है, ठीक है, वो उनकी बात हो रही है। उचित मूल्य की दुकानें नवंबर 2022 तक की स्थिति में हमारे छत्तीसगढ़ में उचित मूल्य की दुकानों की संख्या थी 13,507, जिसमें सर्वाधिक ग्रामीण क्षेत्र में 11,829 और शहरी क्षेत्र में 1678 उचित मूल्य की दुकानें हैं। अगर हम पूरे ओवरऑल छत्तीसगढ़ में बात करें तो सर्वाधिक उचित मूल्य की दुकानें बिलासपुर जिले में है, ठीक है, 33 जिलों के आधार पर 33 जिलों में से सर्वाधिक उचित मूल्य की दुकानें बिलासपुर जिले में है, जबकि सबसे कम उचित मूल्य की दुकानें नारायणपुर में है। पिछले साल की Economic Survey या पिछले तीन चार साल के अगर हम प्रीवियस ईयर के डाटा की बात करें तो सबसे पहले उचित मूल्य की दुकानें सर्वाधिक यहां पर होती थी राजनांदगांव में, क्योंकि राजनांदगांव क्षेत्रफल के आधार पर बहुत बड़ा जिला था। लेकिन अब राजनांदगांव से पृथक होकर के दो और जिले बन गए, खैरागढ़, छुईखदान, गंडई, मोहला, मानपुर, अंबागढ़ चौकी, तो राजनांदगांव अब थोड़ा छोटा हो गया है, इसलिए डाटा चेंज हो गया है। अब सर्वाधिक उचित मूल्य की दुकानें बिलासपुर जिले में संचालित है, और सबसे कम नारायणपुर में। नारायणपुर, नारायणपुर वाला जो एरिया है ये पूरा जंगल वाला एरिया है, दुर्गम एरिया है, ठीक है, अबूझमाड़ वाला क्षेत्र है, ठीक, तो वहां पर जो है उचित मूल्य की दुकानें कम है। थोड़ा लॉजिक के साथ चीजों को याद रखना, ठीक है। बिलासपुर घनी आबादी वाला एरिया है, नारायणपुर दुर्गम एरिया है, ठीक, तो इसको थोड़ा सा याद रखना। अब देखिए ये जो उचित मूल्य की दुकानें हमारे पूरे प्रदेश भर में 13,507 उचित मूल्य की दुकानें जो संचालित है, उसमें से सहकारी समितियों के द्वारा, ठीक है, सहकारी समितियों के द्वारा 4,769, ग्राम पंचायतों के द्वारा 3,867, महिला स्व सहायता समूहों के द्वारा 4,756, वन सुरक्षा समितियों के द्वारा 105 और नगरीय निकायों के द्वारा 10 उचित मूल्य की दुकानें संचालित है। अभी तक तो एग्जाम में यह क्वेश्चन आया नहीं है, लेकिन शायद यह क्वेश्चन बन सकता है क्योंकि अब धीरे-धीरे एग्जाम का स्तर बढ़ते जा रहा है। उचित मूल्य की दुकानें कितनी संचालित है यह आ चुका है, ठीक है, ग्रामीण क्षेत्र में कितनी उचित मूल्य की दुकानें संचालित है यह भी आ चुका है। अब थोड़ा सा अब डीप लेवल में अगर जाकर क्वेश्चन पूछना हुआ तो प्रश्न पूछेगा कि आपके छत्तीसगढ़ खाद्य एवं पोषण सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत सहकारी समितियों के माध्यम से कुल कितनी उचित मूल्य की दुकानें संचालित की जा रही है। नवंबर 2022 तक की स्थिति में खाद्य एवं पोषण सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत छत्तीसगढ़ में ग्राम पंचायतों के द्वारा या महिला सह सहायता समूहों के द्वारा नवंबर 2022 तक की स्थिति में कितनी सहका-, कितनी उचित मूल्य की दुकानें संचालित की जा रही है, ठीक है। महिला स्व सहायता समूह, सेल्फ हेल्प ग्रुप, ठीक, इंपॉर्टेंट है, इन डाटा को भी थोड़ा सा मेन याद रखना, जिसमें से सर्वाधिक, सर्वाधिक किनके द्वारा संचालित किया जा रहा है, सहकारी समितियों के द्वारा, ठीक है, सहकारी समितियों के द्वारा सर्वाधिक आपकी उचित मूल्य की दुकानें 4769 संचालित की जा रही है, ठीक। चलिए अब आगे आप बढ़ते हैं। सार्वजनिक वितरण प्रणाली, ठीक है, सार्वजनिक वितरण प्रणाली पीडीएस यानी कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, इसमें ऑनलाइन व्यवस्था किस तिथि को प्रारंभ की गई, किस वर्ष प्रारंभ किया गया, एग्जाम का पूछा गया प्रश्न है, ठीक है। जो सार्वजनिक वितरण प्रणाली है यानी कि उचित मूल्य के, उचित मूल्य की दुकानों के माध्यम से जो जरूरतमंदों को जो राशन वितरण किया जा रहा है, तो वितरित जो राशन वितरण किया जा रहा है उसमें उसे ऑनलाइन सिस्टम से कब जोड़ा गया, यानी कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली पीडीएस प्रणाली पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को ऑनलाइन व्यवस्था किस वर्ष से प्रारंभ किया गया, तो वर्ष 2007 से, वर्ष 2007 से कंप्यूटर, कंप्यूटरीकरण कार्य प्रारंभ किया गया, ठीक है। देखिए विशेष क्या है, कंप्यूटर के माध्यम से उचित मूल्य की दुकानों को खाद्य संचालनालय के द्वारा खाद्य वितरण का आवंटन जनवरी 2008 से किया जा रहा है। अब देखिए इसमें बोला क्या जा रहा है, इसको ध्यान समझना।
सार्वजनिक वितरण प्रणाली पीडीएस की जो ऑनलाइन व्यवस्था है, यानी कि कंप्यूटर के माध्यम से कार्य करने की व्यवस्था 2007 से प्रारंभ की गई। लेकिन जो जो डिस्ट्रीब्यूशन है, जो उचित मूल्य की दुकानों को खाद्य संचालन संचालनालय के द्वारा जो फ़ूड का, जो राशन सामग्रियों का वितरण किया जाता है, उसका देखरेख प्रारंभ किया गया आपके जनवरी 2008 से। ठीक, देखिए, एंड्रॉइड आधारित टैबलेट के माध्यम से कंप्यूटरीकृत हमारे प्रदेश में वित्तीय वर्ष 2022-23 तक की स्थिति में जितनी उचित मूल्य की दुकानें, वर्तमान में कितनी उचित मूल्य की दुकानें, 13,507 अभी हमने देखा था, सभी के सभी उचित मूल्य की दुकानें कंप्यूटरीकृत है। कंप्यूटरीकृत है का मतलब जो उचित मूल्य की दुकान में जो व्यक्ति बैठा रहता है वो टैबलेट के माध्यम से ऑनलाइन खाद्य सामग्री वितरित करता है। यानी कि एक राशन कार्ड है, उस राशन कार्ड में जितने भी परिवार वालों का नाम जुड़ा हुआ है उनके आधार कार्ड लिंक है। तो जो भी व्यक्ति राशन लेने के लिए जाएगा, राशन कार्ड क्रमांक को देखने के पश्चात उनका फिंगरप्रिंट लिया जाता है और फिंगरप्रिंट लेने के बाद उन्हें राशन वितरित किया जाता है। और यह व्यवस्था लाई गई है पारदर्शिता लाने के लिए, ठीक है। तो ये जो कंप्यूटरीकृत की बात हो रही है ना, ये एंड्रॉइड आधारित टैबलेट के माध्यम से हमारे प्रदेश के सभी उचित मूल्य की दुकानें, 13,507 उचित मूल्य की दुकानें आपके संचालित है, कंप्यूटरीकृत है, ठीक। वित्तीय वर्ष 2022-23 में one nation one ration card योजना के अंतर्गत तेरह उचित मूल्य की दुकानों में ई पॉश मशीन के माध्यम से खाद्यान्न वितरण किया जा रहा है। देखिए, ये केंद्र सरकार की योजना है one nation one ration card, यानी कि कोई अन्य राज्य का व्यक्ति भी हमारे छत्तीसगढ़ में किसी एक राशन दुकान में जाकर के राशन ले सकता है। यह कॉन्सेप्ट लाया गया था लॉकडाउन के बाद से, ठीक है, जब बहुत से माइग्रेशन हुए थे, बहुत से लोग जो है जो दूसरे राज्य में जाकर के काम कर रहे थे वो वापस आए, तो उनके उस स्टेट के, यानी कि जो उस दूसरे राज्य में जाकर के बस गए थे, उनके राशन कार्ड वहां के बने हुए थे। तो वो जब पलायन कर रहे थे तो वो किसी दूसरे राज्य से होकर गुजर रहे तो उस राज्य के भी उचित मूल्य की दुकानों से वो राशन ले सके, तब सरकार ने एक कॉन्सेप्ट लाया था one nation one ration card, यानी कि राशन कार्ड किसी भी राज्य का हो वो किसी दूसरे राज्य में भी जाकर के राशन ले सकता है। यह था आपका one nation one ration card. तो हमारे प्रदेश के 13,507 में से 13,443 उचित मूल्य की दुकानें इस one nation one ration card के अंतर्गत आपकी संचालित है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका पीडीएस प्रणाली कॉल सेंटर। ये तो अभी तक क्वेश्चन बना नहीं है, लेकिन क्वेश्चन बन सकता है। पीडीएस प्रणाली कॉल सेंटर, पूरा का पूरा डिटेल नहीं बता रहा हूं, इसका कॉन्सेप्ट क्या है ये समझना। पीडीएस प्रणाली कॉल सेंटर यानी कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, सार्वजनिक वितरण प्रणाली का जो कॉल सेंटर प्रारंभ किया गया था, यह प्रारंभ किया गया जनवरी 2008 से। क्यों प्रारंभ किया गया? पीडीएस प्रणाली के अंतर्गत पारदर्शिता एवं जन भागीदारी को बढ़ाने के लिए। यानी कि अगर कोई व्यक्ति राशन की दुकान में जाकर के राशन सामग्री ले रहा है और वहां पर अगर उसे किसी प्रकार की गड़बड़ी लग रही है, यानी कि राशन को तौलने में अगर वो सामने वाला किसी प्रकार का बेईमानी कर रहा है या राशन देने में आनाकानी कर रहा है, तो इस नंबर पर 1967 या फिर one eight double zero two double three three six six three toll free number पे कॉल करके राज्य शासन को डायरेक्ट शिकायत कर सकते हैं। ठीक है, राज्य शासन को डायरेक्ट शिकायत कर सकते हैं पीडीएस प्रणाली कॉल सेंटर के माध्यम से। ठीक है, इसके माध्यम से कोई भी नागरिक पीडीएस या खाद्य विभाग के द्वारा संचालित योजनाओं की जानकारी प्राप्त कर सकता है, साथ ही साथ अपनी शिकायतें भी दर्ज करवा सकता है। नेक्स्ट है सार्वभौमिक पीडीएस प्रणाली। अब ये सार्वभौमिक पीडीएस प्रणाली क्या है, इसे ध्यान समझना। देखिए, यूनिवर्सल पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, सार्वभौमिक पीडीएस प्रणाली। ये सार्वभौमिक पीडीएस प्रणाली की शुरुआत कब हुई? इसकी शुरुआत हुई आपकी 2 अक्टूबर 2019 को महात्मा गांधी जी के जन्म जयंती के अवसर पर सार्वभौमिक पीडीएस प्रणाली universal universal public distribution system की शुरुआत की गई। यह है क्या? सामान्य राशन कार्ड धारी परिवार। देखिए, एक होता है बीपीएल, गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले, बिलो दी पॉवर्टी लाइन, और एक होता है APL, above the poverty line, यानी कि आर्थिक रूप से सक्षम व्यक्ति और आर्थिक रूप से निम्न व्यक्ति। देखिए, सरकार के द्वारा जो है एक लाइन निर्धारित किया गया है पैमाने के आधार पर, जो कि है पॉवर्टी लाइन, यानी कि गरीबी रेखा। ठीक है, गरीबी रेखा, इसके अपने पैमाने हैं, उस पर हम उतना डिटेल में नहीं जाएंगे। तो गरीबी रेखा के जो नीचे जीवन व्यापन करता है उसे कहा जाता है बीपीएल, यानी कि बिलो दी पॉवर्टी लाइन, गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले परिवार, जरूरतमंद परिवार। और दूसरे होते हैं एपीएल, यानी कि अबव दी पॉवर्टी लाइन, आपके गरीबी रेखा के ऊपर जीवन व्यापन करने वाले सक्षम व्यक्ति। लेकिन यह देखा गया सरकार के द्वारा कि बहुत से ऐसे लोग जो कि बीपीएल से अब एपीएल कैटेगरी में आ चुके हैं, बहुत से ऐसे परिवार जो कि पहले बिलो दी पॉवर्टी लाइन थे लेकिन अब पॉवर्टी लाइन से ऊपर आ चुके हैं, यानी कि अब वो राशन कार्ड यानी कि सरकार के माध्यम से जो गरीब थे उन गरीब वाले पैमाने से वो ऊपर उठ चुके हैं, यानी कि वो राशन लेने के लिए अब पात्र नहीं है। लेकिन यह देखा गया सरकार के द्वारा कि बहुत से ऐसे लोग जो है आर्थिक रूप से काफी सक्षम हो चुके हैं, लेकिन बहुत से लोग अभी अभी गरीबी से ऊपर उठ करके ये पॉवर्टी लाइन के एकदम समीप है, यानी कि वो अबव दी पॉवर्टी लाइन तो हो चुके हैं लेकिन फिर भी उनकी आर्थिक स्थिति उतनी नहीं है जितनी होनी चाहिए एपीएल के अंतर्गत। तो उन तो इस इसके लिए प्रदेश सरकार के द्वारा लाया गया आपका यूनिवर्सल पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, जिसमें मुख्य रूप से जो अभी अभी एपीएल कैटेगरी के अंतर्गत आए हैं उन्हें जोड़ना इसका मुख्य उद्देश्य था। लेकिन आज के डेट में सभी के सभी एपीएल परिवारों का भी राशन कार्ड बन चुका है। अब इसमें यह कोई क्राइटेरिया नहीं देखा जा रहा, जो आपके एपीएल के अंतर्गत है वो भी अब अपना राशन कार्ड बना रहे हैं। ठीक है, इसकी शुरुआत हुई थी 2 अक्टूबर 2019 को। ये डेट को याद रखिएगा, ये डेट बहुत बार एग्जाम का पूछा गया प्रश्न है। वर्तमान में सामान्य राशन कार्ड इसके अंतर्गत वितरित किए जाते हैं। ठीक है, यानी कि जो आपके पॉवर्टी लाइन से अबव है, ठीक है, गरीबी रेखा से ऊपर जीवन यापन करने वाले लोगों का राशन कार्ड इसमें वितरित किया जाता है। इसमें आयकर दाता और गैर आयकर दाता सभी वर्ग के लोगों को, सामान्य परिवार को इसमें राशन कार्ड वितरित किया जा रहा है। सार्वभौमिक सार्वभौमिक सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत राज्य के इक्यानवे प्रतिशत जनसंख्या को खाद्यान्न उपलब्ध कराया जा रहा है। सार्वभौमिक पीडीएस प्रणाली में प्राथमिकता राशन कार्ड, कार्डों के खाद्यान्न पात्रता में वृद्धि की गई है। सामान्य परिवारों की खाद्यान्न पात्रता सुनिश्चित की गई है। सार्वभौमिक पीडीएस के अंतर्गत राज्य की जनसंख्या को खाद्यान्न उपलब्ध कराया जा रहा है। ठीक है, यानी कि अब पूरा का पूरा जो सिस्टम है, जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, वो सार्वभौमिक पीडीएस प्रणाली के अंतर्गत ही संचालित हो रहा है। ठीक है, अब देखिए हमारे प्रदेश में कौन-कौन से राशन कार्ड वितरित है, इसको थोड़ा सा ध्यान समझिएगा। नवंबर 2022 तक की स्थिति में हमारे प्रदेश में राशन कार्डधारी परिवारों की संख्या है बहत्तर लाख इकहत्तर हजार चार सौ पंद्रह परिवार। यहां आबादी की बात नहीं हो रही है, यहां किसकी बात हो रही है? परिवार। इतने परिवारों में हमारा राशन कार्ड वितरित है। बहत्तर लाख इकहत्तर हजार चार सौ इक्यावन राशन कार्डधारी परिवार है। इतने परिवारों को राशन कार्ड वितरित किया गया है नवंबर 2022 तक की स्थिति में। ठीक है, जिसमें से सर्वाधिक राशन कार्डधारी परिवार रायपुर जिले में है। ठीक है, सर्वाधिक राशन कार्डधारी परिवार रायपुर जिले में है। हमारे प्रदेश में आपके कौन-कौन से राशन कार्ड वितरित किए जाते हैं, पहले उनका नाम देख लीजिए। प्राथमिकता परिवार ration card, Antyodaya ration card, एकल निराश्रित राशन कार्ड, निशक्त जन राशन कार्ड और आपका सामान्य राशन कार्ड। ठीक है, प्राथमिकता, अंत्योदय, एकल निराश्रित, निशक्त जन और आपका सामान्य। प्राथमिकता देखिए, सबसे पहला आता अंत्योदय, जो अति गरीब होते हैं। प्राथमिकता जो कि थोड़ा सा गरीब यानी कि अति गरीब से थोड़ा सा ऊपर। एकल निराश्रित यानी कि ऐसी महिलाएं, विधवा या परित्यक्त महिलाएं जिसके जिस, जिसका कोई आश्रय नहीं होता, एकल या निराश्रित। एक होता है निशक्त जन यानी कि विकलांग, हैंडीकैप, दिव्यांग, और यह है सामान्य यानी कि APL, above the poverty line. एक और राशन कार्ड वितरित किया जाता था जिसका नाम था अन्नपूर्णा राशन कार्ड, लेकिन अन्नपूर्णा राशन कार्ड से संबंधित पिछले बार के Economic Survey से कोई भी जानकारी उपलब्ध नहीं हो रही है, तो अनुमान यह लगाया जा रहा है कि ये अन्नपूर्णा राशन कार्ड अब बंद हो चुका है। ठीक है, अब ये चालू है कि बंद हो चुका है, वितरित किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा, इसकी कोई जानकारी नहीं है। लेकिन पिछले साल के Economic Survey से अन्नपूर्णा राशन कार्ड से संबंधित कोई भी जानकारी उपलब्ध नहीं कराई जा रही। जो प्राथमिकता परिवार राशन कार्ड है, देखिए हर एक राशन कार्ड का अपना एक रंग भी होता है, उस रंग के आधार पर बताया जाता है कि वो राशन कार्ड किस परिवार का है। अगर वो लाल रंग का राशन कार्ड है तो वो प्राथमिकता परिवार राशन कार्ड है, पीले कलर का राशन कार्ड है तो वो अंत्योदय राशन कार्ड है, स्लेटी यानी कि ग्रे कलर का राशन कार्ड है तो वो एकल निराश्रित का राशन कार्ड है, अगर काला राशन कार्ड है ब्लैक कलर का तो वो निशक्त जन का राशन कार्ड है, और सफेद राशन कार्ड है तो वो सामान्य यानी कि एपीएल का राशन कार्ड है। हमारे प्रदेश में सर्वाधिक प्राथमिकता प्राथमिकता परिवार राशन कार्ड वितरित है, लगभग 48 लाख के आसपास। ठीक है, पूरा डाटा याद कर सकते हैं, याद कर लीजिए, नहीं याद कर सकते तो लगभग आपका साढ़े अड़तालीस लाख के आसपास हमारे प्रदेश में राशन प्राथमिकता परिवार राशन कार्ड वितरित है।
ठीक है, उसके बाद सेकंड नंबर पर है आपका अंत्योदय परिवार, लगभग आपका चौदह लाख, चौदह लाख के आसपास अंत्योदय परिवार राशन कार्ड वितरित है। उसके बाद तीसरे नंबर पर है आपका एपीएल। हमने देखा था सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत सभी एपीएल को, यानी कि अबव the poverty line के वाले सभी लोगों को राशन कार्ड वितरित किया जा रहा है। तो अंत्योदय के बाद तीसरे नंबर पर है आपका सामान्य, जिसमें लगभग 9 लाख के आसपास राशन कार्ड वितरित किए गए हैं। एकल निराश्रित का अड़तीस हजार और निशक्त जन का तेरह हजार राशन कार्ड वर्तमान में प्रदेश में वितरित है। ठीक है, पूरा डाटा याद कर सकते हैं, बढ़िया है, नहीं कर सकते तो एग्जैक्ट ये डाटा याद रखना। इस डाटा को भी कैसे याद रखना, 72.71 लाख परिवार राशन कार्ड वितरित है। ठीक है, प्राथमिकता परिवार राशन कार्ड सर्वाधिक रायपुर जिले में है। ठीक है, सर्वाधिक ये जो प्राथमिकता प्रा, प्राथमिकता परिवार राशन कार्ड धारी सर्वाधिक रायपुर जिले में है। वैसे ही आपका अंत्योदय और एकल निराश्रित राशन सर्वाधिक राशन कार्ड धारी बिलासपुर जिले में है। ठीक है, निशक्त जन और आपका सामान्य परिवार राशन कार्ड धारी सर्वाधिक दुर्ग जिले में है। और ओवरऑल अगर बोला जाए तो ओवरऑल सर्वाधिक राशन कार्ड धारी परिवार कहां पर है, आपके रायपुर जिले में है। ठीक है, तो ये डाटा को थोड़ा याद रखना इंपॉर्टेंट है। ये क्या होगा, ये जो आपका जो हमने ये देखा कि आपका परिवार राशन कार्ड यानी कि प्राथमिकता परिवार, अंत्योदय परिवार, ये जो राशन कार्ड की जो अलग-अलग कैटेगरी है और ये जो राशन कार्ड का रंग है ना, इसको मैच द फॉलोइंग में पूछ सकता है या सत्य असत्य युग्म में पूछ सकता है। एक तरफ आपका राशन कार्ड का नाम दे देगा और उनके रंगों को आगे पीछे जंबल कर देगा, फिर बोलेगा कि सुमेलित कीजिए कि कौन सा राशन कार्ड का रंग कौन सा है या निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सुमेलित नहीं है। राशन कार्ड का नाम दे देगा, उसके सामने किसी एक का रंग अलग कर देगा और उससे पूछेगा कि कौन सा एक असत्य युग्म है। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन इससे बन सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, आगे है आपका छत्तीसगढ़ खाद्यान्न एवं पोषण सुरक्षा अधिनियम 2012 के अंतर्गत खाद्यान्न की पात्रता एवं दरें, यानी कि जो उचित मूल्य की दुकानों के माध्यम से जो राशन सामग्री वितरित की जा रही है, तो किस राशन कार्ड के अंतर्गत कितनी राशि में कौन सा खाद्यान्न वितरित किया जा रहा है। जैसे कि अंत्योदय परिवार जो राशन कार्ड धारी है, उन्हें चावल, उन्हें जो है चावल प्रति माह 35 किलो चावल दिया जाएगा एक रेश-, एक राशन कार्ड के ऊपर। ठीक है, जो जिनके पास अंत्योदय राशन कार्ड है उन्हें प्रति माह हर महीने 35 किलो चावल दिया जाएगा एक रुपए प्रति किलो की दर से। चना दिया जाएगा 2 किलो पांच रुपए प्रति किलो की दर से, और नमक दिया जाएगा अगर अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत है तो उन्हें 2 किलो और गैर अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत है तो उन्हें 1 किलो, यानी कि जो अमृत नमक करके आता है, जो हमारे यहां जो प्रदेश में जो नमक वितरित किया जाता है उसका नाम है अमृत नमक। ठीक है, अमृत नमक का पैकेट वितरित किया जाता है, तो 1 किलो का एक पैकेट होता है। अगर वो अनुसूचित क्षेत्र में निवास करते हैं, आगे हम देखेंगे जब ग्रामीण वाला टॉपिक पढ़ेंगे, ग्रामीण विकास वाला, तो अनुसूचित क्षेत्र क्या है, गैर अनुसूचित क्षेत्र क्या है, माडा क्षेत्र क्या है, पूरा वहां पर डिटेलिंग करेंगे। ठीक है, अनुसूचित क्षेत्र क्या होता है, ऐसे क्षेत्र जहां पर उस क्षेत्र का प्रशासन, यानी कि अगर आप इसको सामान्य शब्द में समझ सकते हैं, आदिवासी बहुल क्षेत्र, अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत प्रशासन राज्य आपके राष्ट्रपति के द्वारा अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से, यानी कि राज्यपाल के माध्यम से उस क्षेत्र का प्रशासन किया जाता है। आदिवासी बहुल क्षेत्र अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, और आगे हम डिटेलिंग करेंगे, ठीक है। अनुसूचित क्षेत्र को दो किलो और आपके गैर अनुसूचित क्षेत्र को एक किलो निःशुल्क नमक का वितरण किया जाता है। चना के बारे में भी आगे हम देखेंगे, यहाँ पे स्टार लगा है, आगे आपको और डिटेलिंग बताऊँगा। अगर हम प्राथमिकता परिवार राशन कार्ड धारियों की बात करें तो जो प्राथमिकता राशन कार्ड धारी परिवार है उसमें देखिए, उसमें चावल जो है, अगर मान लीजिए एक प्राथमिकता कार्ड राशन कार्ड वितरित है और उसमें केवल एक ही सदस्य है, इस राशन कार्ड में केवल एक ही सदस्य का नाम जुड़ा हुआ है, तो इस राशन कार्ड पर 10 किलो चावल, अगर मान लीजिए दो सदस्यों का नाम जुड़ा हुआ है तो 20 किलो चावल, एक राशन कार्ड में तीन से पांच सदस्यों का नाम जुड़ा हुआ है तो 35 किलो चावल इस राशन कार्ड पर मिलेगा। लेकिन अगर पांच से अधिक सदस्य है तो सात किलो प्रति सदस्य के दर से दिया जाएगा। जैसे कि मान लीजिए इस आपके इस प्राथमिकता परिवार के अंतर्गत टोटल सदस्यों की संख्या कितनी है, सात, तो पांच सदस्य तक का 35 किलो उसे चावल दिया जाएगा। फिर पांच के बाद दो अतिरिक्त है तो सात प्लस सात यानी कि प्रति सदस्य सात किलो की दर से टोटल हो गया आपका ये चौदह, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा आपका thirty five plus fourteen nine four, forty nine kilo, ठीक है। ये एग्जाम्पल बताने के लिए, ठीक। तो ऐसा सात से अधिक होने पर सात किलो प्रति सदस्य की दर, प्रति सदस्य की दर से उपलब्ध कराया जाएगा और उपभोक्ता दर क्या होगा, एक रुपए प्रति किलो। चना दो रुपए प्रति किलो की, दो दो रुपए मिल, दो किलो मिलाएगा पांच रुपए प्रति किलो की दर से। नमक सेम अनुसूचित क्षेत्र में दो किलो, गैर अनुसूचित क्षेत्र में एक किलो निःशुल्क। अब देखिए जो निराश्रित राशन कार्ड है उसमें केवल चावल मिलता है, नमक और चना नहीं देता। इसमें जो है दस किलो दिया जाता है निःशुल्क, कोई उसका शुल्क नहीं होता। जैसे कि अंत्योदय और प्राथमिकता परिवार को चावल तो मिलता है लेकिन एक रुपए प्रति किलो की दर से, लेकिन जो निराश्रित है और जो निशक्त जन है, जिनका स्लेटी राशन कार्ड है, जिनका काला राशन कार्ड है, उन्हें दस किलो चावल निःशुल्क दिया जाता है, उनसे कोई राशि नहीं ली जाती, ठीक है। प्रश्न पूछा जाएगा सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत निशक्त जन राशन कार्डधारी को 10 किलो चावल कि, किस उपभोक्ता दर पर उपलब्ध कराया जाता है? एक रुपए प्रति किलो, दो रुपए प्रति किलो, पांच रुपए प्रति किलो या निःशुल्क? तो निःशुल्क उपलब्ध कराया जाता है, फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। उसके आगे देखेंगे तो नेक्स्ट है आपका सामान्य, सामान्य राशन कार्डधारी परिवार, यानी कि एपीएल की बात की जा रही है। किसकी? एपीएल की। तो जो एपीएल राशन कार्डधारी परिवार है, जिनके राशन कार्ड का रंग सफेद है, उन्हें चावल बस दिया जाता है। अगर एक सदस्य का नाम जुड़ा है तो 10 किलो, दो सदस्य का नाम जुड़ा है तो 20 किलो, तीन से पांच सदस्य का नाम जुड़ा है तो 35 किलो, इन्हें 10 रुपए प्रति किलो की दर से चावल दिया जाता है, ठीक है। पिछले साल की Economic Survey में यहां पे 10 की जगह एक रुपए प्रति किलो कर दिया था और काफी विवादों में था ये डाटा।
दस रुपए प्रति किलो की दर से एपीएल राशन कार्डधारी परिवारों को चावल दिया जाता है। ठीक है, अब देखिए जो हमने स्टार लगा था चने के आगे, तो चने की पात्रता केवल अनुसूचित और माडा क्षेत्रों में है। अनुसूचित क्षेत्र क्या होते हैं, माडा क्षेत्र क्या होते हैं, अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत कौन कौन से जिले आते हैं, माडा क्षेत्र के अंतर्गत कौन कौन से क्षेत्र आते हैं, ये सब हम चैप्टर ट्वेल्व में करेंगे, ग्रामीण विकास वाले टॉपिक में। ठीक है, अभी बस यहां पे ध्यान रखिए, केवल अनुसूचित एवं माडा क्षेत्रों में अंत्योदय एवं प्राथमिकता राशन कार्डधारी परिवारों को ही चावल आपका चना मिलता है। ठीक है, चना दिया जाता है। चना जो है अंत्योदय एवं प्राथमिकता राशन कार्ड धारी परिवार, लेकिन किस क्षेत्र में निवास करने वाले, अनुसूचित क्षेत्र, अनुसूचित एवं माड़ा क्षेत्र में निवास करने वाले को ही चना मिलेगा। इसके अलावा शक्कर भी उपलब्ध कराया जाता है। शक्कर अंत्योदय एवं प्राथमिकता राशन कार्ड धारी परिवारों को आपका एक, एक किलो शक्कर प्रति माह सत्रह रुपए प्रति किलो की दर से। वैसे ही गुड़ उपलब्ध कराया जाता है। गुड़ मिलता है केवल और केवल बस्तर संभाग में। बस्तर संभाग में उतना आपका शक्कर वितरित नहीं होता, सर्वाधिक वहां पर वितरित होता है आपका गुड़। वहां पे बस्तर संभाग में गुड़ का वितरण किया जाता है दो किलो प्रति माह सत्रह रुपए प्रति किलो की दर से। कैरोसिन का भी वितरण किया जाता है। कैरोसिन के लिए केवल अंत्योदय एवं प्राथमिकता परिवार राशन कार्ड धारी ही इसके लिए पात्र है। ठीक है, आगे देखिए, सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत वित्तीय वर्ष 2022-23 में सर्वाधिक किस खाद्यान्न सामग्री का वितरण किया गया? तो सर्वाधिक वितरण किया गया है आपके चावल का वित्तीय वर्ष 2022-23 में। ठीक है, उसके बाद नमक, उसके बाद शक्कर, उसके बाद चना। ठीक, इसको आप नोट कर सकते हैं। बाकी लॉजिकली अगर देखा जाए तो इसमें याद करने जैसा कुछ नहीं है। इसमें केवल आपको याद रखना है कि सर्वाधिक हमारे प्रदेश में सार्वजनिक वितरण प्रणाली के माध्यम से केवल आपके चावल का सर्वाधिक वितरण किया जाता है। नमक फ्री ऑफ कॉस्ट है तो ये भी आपका सेकंड नंबर पर होगा, थर्ड में है शक्कर और फोर्थ में है आपका चना। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है न्यूनतम समर्थन मूल्य। देखिए, प्रदेश सरकार के द्वारा न्यूनतम समर्थन मूल्य, minimum support price, minimum support price पे फसलों की, कृषि उपजों की खरीदी की जाती है। देखिए, ये जो आपका न्यूनतम समर्थन मूल्य निर्धारित करती है केंद्र सरकार, केंद्र सरकार के द्वारा न्यूनतम समर्थन मूल्य का निर्धारण किया जाता है। ये इस न्यूनतम समर्थन मूल्य का निर्धारण कृषि उपज एवं मूल्य आयोग के द्वारा सीएसीपी, कृषि उपज एवं मूल्य आयोग की सिफारिश के आधार पर आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति, भारत सरकार की आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति के द्वारा इस न्यूनतम समर्थन मूल्य को जो है जारी किया जाता है, इसका निर्धारण किया जाता है। कृषि उपज एवं मूल्य आयोग की सिफारिश पर भारत सरकार की आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति के द्वारा कृषि उपजों का न्यूनतम समर्थन मूल्य जारी किया जाता है। न्यूनतम समर्थन मूल्य के अंतर्गत शामिल जो कृषि उत्पाद है उनकी संख्या है आपका तेईस। इस न्यूनतम समर्थन मूल्य के अंतर्गत टोटल सात प्रकार के अनाज, पांच प्रकार की दलहन फसलें, सात प्रकार की तिलहन फसलें और चार प्रकार की व्यापारिक फसलों का न्यूनतम समर्थन मूल्य निर्धारित किया जाता है।
ठीक है, व्यापारिक फसलें जैसे गन्ना हो गया, नारियल हो गया, ठीक है, तिलहन फसलें जिससे तेल निकलता है, जैसे राम तिल हो गया, तिल हो गया, सूरजमुखी हो गया, दलहन फसलें अरहर, उड़द, मूंग, ठीक है, अनाज मतलब चावल, गेहूं, ये सब अनाज के अंतर्गत आते हैं। तो न्यूनतम समर्थन मूल्य के अंतर्गत सात प्रकार के अनाज, पांच प्रकार के दलहन, सात प्रकार के तिलहन और चार प्रकार के व्यापारिक फसलों का न्यूनतम समर्थन मूल्य निर्धारित किया जाता है। ठीक है, यहां पर एक आंकड़ा और दिया गया है, वो उतना आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। आर्थिक सर्वेक्षण में दो हजार खरीफ वर्ष 2021-22 के धान उपार्जन यानी कि धान खरीदी और मक्का खरीदी का यहां पे डाटा दिया गया है, इसको याद मत कीजिएगा। आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट डाटा है 2022-23 का, जो अभी करंट में था। ठीक है, इसको याद नहीं करेंगे तो चलेगा। ठीक, देखिए अगर न्यूनतम समर्थन मूल्य की हम बात करें तो यहां पर कुछ प्रमुख कृषि उपजों का न्यूनतम समर्थन मूल्य दिया गया है। ये जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है ये खरीफ फसलों का है। किसका है? खरीफ फसलों का न्यूनतम समर्थन मूल्य। जैसे कि आपका जो धान है, धान की दो कैटेगरी है, सामान्य और ग्रेड ए। सामान्य धान का न्यूनतम समर्थन मूल्य दो हजार चालीस रुपए, ग्रेड ए का है दो हजार साठ रुपए, ज्वार हाइब्रिड का है उनतीस सत्तर रुपए, ज्वार मालदंडी का है उनतीस नब्बे रुपए। देखिए कौन कौन से याद करना है आपको बता दे रहा हूं। एक धान सामान्य धान ग्रेड ए का कर लेना, बाजरा का कर लेना तेईस सौ पचास रुपए, ठीक है। इसके अलावा मक्का का करना, मक्का से क्वेश्चन पूछता है उन्नीस सौ बासठ रुपए, ठीक है। इसके अलावा आपका मूंगफली, मूंगफली, मूंगफली का दो बार हो गया, ये यहां पे एक बार और एक्स्ट्रा है ना, इसको कट कर लेना। मूंगफली और आपका उड़द, केवल इतने को याद कर लेना। उड़द का कितना है छियासठ सौ रुपए, ठीक है, उड़द का छियासठ सौ रुपए और मूंगफली का अंठावन पचास, इतने को पहले याद कीजिएगा। धान और मक्का के न्यूनतम समर्थन मूल्य सबसे ज्यादा पूछता है, धान, मक्का और बाजरा का, ठीक। बाकी को याद नहीं करेंगे तो भी चलेगा, लेकिन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से याद कर लीजिएगा, एक बार रीड कर लीजिएगा। लेकिन जो मैक्सिमम क्वेश्चन पूछा जाता है वो धान, बाजरा और आपको मक्का से पूछा जाता है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, ये तो हो गया खरीफ फसलें का। अब अगर हम रबी की फसलों की बात करें तो यहां पर गेहूं का न्यूनतम समर्थन मूल्य इक्कीस पच्चीस, जौ का सत्रह पैंतीस, चना का, चना का न्यूनतम समर्थन मूल्य याद कर लेना तिरपन पैंतीस, ठीक है। मसूर, सरसों, कुसुम, इनके भी याद कर सकते हो तो कर लीजिएगा। लेकिन गेहूं और चना का न्यूनतम समर्थन मूल्य कितना है रबी फसलों का, उसको थोड़ा सा याद कीजिएगा। गेहूं का इक्कीस पच्चीस और चने का है आपका तिरपन पैंतीस। नेक्स्ट देखिए, धान खरीदी कंप्यूटरीकृत। प्रदेश सरकार न्यूनतम समर्थन मूल्य पर धान की खरीदी करती है, लेकिन प्रदेश सरकार के द्वारा जो धान की खरीदी की जा रही है इसका कंप्यूटरीकरण कब किया गया? धान खरीदी का कंप्यूटरीकरण किया गया खरीफ वर्ष 2007-8 से, ठीक है। यह भी एग्जाम में प्रश्न पूछा गया है कि प्रदेश सरकार द्वारा धान खरीदी का कंप्यूटरीकरण किस वर्ष किया गया? खरीफ वर्ष 2007-8 से किया गया। क्यों किया गया? इसमें जो है धान खरीदी में पारदर्शिता लाने और किसानों को सीधे लाभ उनके खातों में भुगतान करने के उद्देश्य से लाया गया। देखिए क्या होता है ना कि इसमें जो है प्रदेश सरकार इसका कंप्यूटरीकरण करने के पीछे का उद्देश्य था कि बीच से जो है जो बिचौलिए है उन्हें हटाया जा सके।
बिचौलिए क्या करते थे, यानी कि एक प्रकार का मीडिएटर, जिसे साधारण शब्दों में दलाल बोल सकते हैं। वे व्यक्ति क्या करते थे, जो बिचौलिए है वो क्या करते थे, किसानों से कम कीमत पर धान खरीद करके आगे बड़े व्यापारियों को ज्यादा कीमत पर बेच करके बीच में मुनाफा खाते थे। तो इसे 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 इससे बिचौलियों को बीच से हटाने के लिए प्रदेश सरकार ने धान खरीदी का कंप्यूटरीकरण किया 2007-8 में। ठीक है, खरीफ वर्ष 2021-22 में समर्थन मूल्य पर धान बेचने के लिए किसानों का किसानों के पंजीयन कृषि विकास एवं कृषि किसान कल्याण तथा जैव प्रौद्योगिकी विभाग के द्वारा एकीकृत पोर्टल के माध्यम से किया जा रहा है, जिसका मुख्य उद्देश्य बीच से बिचौलियों को हटाना और किसानों को डायरेक्ट उनके जो फायदे की राशि है उनके खातों में डायरेक्ट आहरित करना, यानी कि उनके खातों में डायरेक्ट ट्रांसफर करना, अंतरित करना। ठीक, देखिए धान और मक्का खरीदी 2022-23, ये डाटा इंपॉर्टेंट है, इस डाटा पर मेन फोकस कीजिएगा। धान खरीदी, धान और मक्का खरीदी 2022-23, प्रदेश सरकार के द्वारा धान खरीदी न्यूनतम समर्थन मूल्य पर धान खरीदी करने वाली संस्था का नाम है मार्कफेड, जबकि मक्का खरीदी करने वाली संस्था का नाम है मक्का खरीदी नागरिक आपूर्ति निगम। वित्तीय वर्ष 2022-23 में जो धान की खरीदी की गई वो 1 नवंबर 2022 से लेकर के 31 जनवरी 2023 के मध्य किया गया, जबकि मक्का की खरीदी के लिए जो तिथि निर्धारित थी वो थी आपकी 1 नवंबर 2022 से लेकर के 28 फरवरी 2023 तक। न्यूनतम समर्थन मूल्य, धान खरीदी का न्यूनतम समर्थन मूल्य सामान्य धान का 20-40, ग्रेड ए धान का 20-60 रुपए, जबकि प्रदेश सरकार ने घोषणा किया था कि राज्य के किसानों से 2640 रुपए की दर से धान की खरीदी की जाएगी। मक्का की खरीदी का जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है वो है उन्नीस सौ बासठ रुपए। अधिकतम सीमा एक एकड़ से प्रदेश सरकार के द्वारा प्रति एकड़ 15 कुंटल धान की खरीदी की जाती है। जैसे कि मान लीजिए कोई किसान जाकर के अपना पंजीयन करा रहा है और उसके पास 5 एकड़ अगर खेत है तो एक एकड़ से मैक्सिमम 15 कुंटल ही धान खरीदी की जाएगी। ठीक है, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह चौक साठ, पंद्रह पंचे पचहत्तर। अगर 5 एकड़ है तो उससे 15 कुंटल की दर से 5 एकड़ से 75 कुंटल धान की खरीदी की जाएगी। प्रदेश सरकार ने अब इसे भी बढ़ा दिया है। प्रदेश सरकार ने अब धान खरीदी को 15 कुंटल से बढ़ा करके 20 कुंटल प्रति एकड़ अगले आपके खरीफ विपणन वर्ष से करेगी। यानी कि जो इस साल 15 कुंटल प्रति एकड़ की दर से प्रदेश सरकार ने धान खरीदी की थी, अब अगले साल से 15 की जगह 20 क्विंटल प्रति एकड़ की दर से धान खरीदी की जाएगी, जबकि मक्का का है आपका 10 क्विंटल प्रति एकड़। ठीक है, खरीदी प्रदेश सरकार के द्वारा इस निर्धारित तिथि में 107.53 लाख मीट्रिक टन धान की खरीदी की गई। इस खरीफ विपणन वर्ष 2022-23 में प्रदेश सरकार के द्वारा आपके 107.53 लाख मीट्रिक टन धान की खरीदी की गई है और मक्का के आंकड़े अभी उपलब्ध नहीं है। ठीक है, इस पे कुछ और डाटा पे ध्यान देना। राज्य में कुल चौबीस धान खरीदी केंद्रों के माध्यम से धान खरीदी की गई, ठीक है। इस साल जो धान की खरीदी की गई इसके लिए प्रदेश में टोटल चौबीस धान खरीदी केंद्र बनाए गए थे। एग्जाम का क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। साथ ही साथ धान से चावल निकालने के लिए पंजीकृत राइस मिलर्स की संख्या है बाईस ठीक, इंपॉर्टेंट है, याद रखना। राज्य सरकार द्वारा प्रति बारदाने के लिए 25 रुपए का किसानों को भुगतान भी किया जाता है। बारदाने का मतलब क्या होता है? बारदाने का मतलब जिसमें जिस बैग में चावल भरे जाते हैं, यानी कि बोरा, जो बड़े बड़े बोरों में एक आपका एक स्टैंडर्ड साइज होता है एक बोरे का, जिसमें चावल भरा जाता है, ठीक है, जिस बैग में चावल भरे जाते हैं उसे कहा जाता है बारदाना। तो किसान जो आपका जिस बैग में भर करके चावल लाएंगे तो जो पूरा का पूरा आपका जो बोरा है, जो बैग है, उसे गवर्नमेंट के पास जमा करना होता है, तो उन्हें बारदाने का अलग से पच्चीस रुपए भी गवर्नमेंट भुगतान करती है। टोकन तुहर हाथ ऐप, धान खरीदी के लिए एक ऐप भी आपका लाया गया था जिसका नाम है टोकन तुहर हाथ। ऐप की सहायता से प्रत्येक पंजीकृत किसान संबंधित उपार्जन केंद्र में स्वयं के द्वारा निर्धारित तिथि में धान विक्रय हेतु टोकन प्राप्त कर सकेंगे। इस ऐप के द्वारा किसान को समिति द्वारा दर्ज किसान की जानकारी, पंजीकृत रकबा, बैंक खाता, टोकन, धान खरीदी आदि सभी नवीनतम जानकारियां प्राप्त होगी। इस ऐप का उपयोग पंजीकृत किसान के संबंधित समिति उपार्जन या उपार्जन केंद्रों में आगामी सात दिन तक टोकन प्राप्त किया जा सकता है। यानी कि टोकन जो आपका जो गवर्नमेंट है, किसानों किसान क्या है, टोकन टोकन के लिए धान खरीदी केंद्रों में लाइन लगाते थे, अब उसे ऐप के माध्यम से कर दिया गया। यानी कि ऐप में ऑनलाइन अपना पूरा रिकॉर्ड अपलोड करके टोकन लिया जा सकता है और जो डेट डिसाइड किया जाएगा उस डेट में जाकर के धान बेचना है, ठीक है। तो यह था आपका टोकन तुहर हाथ ऐप, इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखना। आगे देखिए चावल महोत्सव, लास्ट टॉपिक। चावल महोत्सव क्या है? जैसे उचित मूल्य की दुकानों के माध्यम से राशन सामग्री वितरित की जाती है। राशन सामग्री में मुख्य रूप से चावल का सर्वाधिक वितरण होता है। तो प्रदेश सरकार ने फरवरी 2008 से पूरे प्रदेश भर में चावल महोत्सव की शुरुआत की थी। इस चावल महोत्सव के अंतर्गत राशन सामग्री की निगरानी तथा निर्धारित तिथि में राशन वितरण किया जाता है। जैसे कि मान लीजिए कोई गांव जहां पर उचित मूल्य की दुकानें हैं, वहां पर प्रत्येक माह के छह तारीख के बाद जो पहला हाट बाजार लगता है, जैसे कि हमारे छत्तीसगढ़ के ग्रामीण अंचल में बहुत से ऐसे गांव है जिसमें प्रति सप्ताह किसी एक दिन, यानी कि सोमवार, मंगलवार, बुधवार, किसी एक दिन में प्रति सप्ताह बाजार लगता है। तो एक महीने का, जैसे कि अभी मान लीजिए अभी, अभी कौन सा महीना चल रहा है, अभी चल रहा है आपका मई का महीना, तो इस मई के महीने में 6 मई के बाद, ठीक है, 6 मई के बाद जो भी अगला सप्ताह आएगा और उस सप्ताह में उस गांव का जो बाजार लगेगा उस बाजार में उस उचित मूल्य की दुकानों में राशन सामग्री वितरित की जाएगी। और जिस गांव में आपका बाजार लगता नहीं है उस उस क्षेत्रों में उचित मूल्य की दुकानों में प्रति माह सात तारीख को, प्रति माह सात तारीख को राशन सामग्री वितरित की जाती है। तो ये था आपका अध्याय चार, मूल्य एवं सार्वजनिक वितरण प्रणाली। काफी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से कीजिएगा। इसमें मेन आपको ईयर याद रखने हैं, इस ईयर से क्वेश्चन आते हैं। चावल महोत्सव की शुरुआत कब हुई, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में, ठीक है। इसमें आपको मेन कौन कौन सा याद रखना है, आपको याद रखना है ये सारे चीज। टोकन तुहर हाथ ऐप, देखिए प्रश्न पूछा जाएगा कि किसानों को ऑनलाइन टोकन वितरित करने के लिए कौन सा ऐप लाया गया था। टोकन तुहर द्वार, टोकन तुहर हाथ, टोकन तुहर घर, ऐसे करके ऑप्शन देगा। तो यहां पर देखिए टोकन तुहर तो याद रहेगा, लेकिन टोकन तुहर द्वार है कि टोकन तुहर हाथ है कि टोकन तुहर घर है, वो क्या है उसको ध्यान देना। टोकन तुहर हाथ ऐप है। धान खरीदी कितना किया गया, एक सौ सात दशमलव पांच तीन लाख मैट्रिक टन। उसका न्यूनतम समर्थन मूल्य कितना निर्धारित था, किस तिथि से खरीदी प्रारंभ हुआ, किस तिथि में एंड हुआ, ठीक है, ये सब चीज करना है। प्रदेश सरकार जो है पंद्रह क्विंटल प्रति एकड़ की दर से धान खरीदी की है दो हजार बाईस तेईस में। अगले वित्तीय वर्ष से या अगले खरीफ विपणन वर्ष से प्रदेश सरकार जो है तो बीस क्विंटल प्रति एकड़ की दर से धान खरीदी करेगी। तो ये सारे डाटा को ना अच्छे से कीजिएगा, ठीक है। किसी प्रकार का डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।